दोस्तों स्वागत है आपको इस वीडियो में। मैं हूं शत्रुघ्न यादव, आप देख रहे हैं shatrudhan teaching centre. देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं यही कहते हैं कि सर direction test बहुत इजी होता है, इसे मैं बना पाता हूं आराम से। कभी-कभी जो है direction test में बड़े-बड़े प्रश्न दे दिए जाते हैं जिसमें बनाते समय थोड़ा सा तकलीफ़ मतलब दिक्कत हो जाता है। तो इस वीडियो में मैं direction test का कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर के आया हूं। कुछ लॉन्ग लॉन्ग प्रश्न होंगे इसमें और उसको हल करके आपको दिखाएंगे। यदि आप नए हैं फिर भी आपको बहुत अच्छी तरह से कंसेप्ट पता चल जाएगा क्या है direction test में कंसेप्ट और बड़े-बड़े प्रश्नों को कैसे बनाते हैं। और यदि आप पुराने हैं, मतलब कि तेज़ स्टूडेंट हैं, फिर भी आप रिवीजन के लिए इस वीडियो को देख लीजिए, चूँकि थोड़ा सा लॉन्ग प्रश्न इसमें मैं शामिल किया हूँ। चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों देखिए, ये मोबाइल में प्रश्न है, मैं केवल प्रश्न को देख कर ही जो है, देखिए इसी में प्रश्न है ना, नज़र आ रहा है। इस प्रश्न को मैं देख करके यहाँ पर हल करता हूँ और आपको ये प्रश्न स्क्रीन पे नज़र आता है। ये वीडियो एडिटिंग में बाद में जो है लेयर के रूप में लगाया जाता है, है ना। आपके सवाल, आप, आपके माइंड में ऐसा सवाल आता होगा कि सर इसका हल देख करके जो है इस पर लिख देते होंगे, सर का कोई कंसेप्ट नहीं है। तो ऐसा नहीं है, इसमें केवल मैं प्रश्न को देखता हूँ। बिना कंसेप्ट के कोई भी टीचर कैसे पढ़ा सकता है, वो भी यूट्यूब पे ऐसे वीडियो बना करके, है ना। एडिटिंग का भी पता चल जाता है कब कब एडिटिंग किए हैं, तो थोड़ा सा ट्रस्ट कीजिए, ऐसा मैं नहीं करता हूँ। कुछ स्टूडेंट जो है ऐसा कमेंट कर रहे थे, इसलिए मैं ये बात बोल रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न आपको स्क्रीन पर नज़र आएगा और मैं आपको बोर्ड पर बना करके बताऊंगा। दोस्तों पहली बार जुड़े हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी आप प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न आपको नज़र आ रहा होगा, इसको बनाते हैं। देखिए direction test जब आप हल करते हैं ना तो सबसे पहले ये आपको माइंड में रख लेना है, ये आपको माइंड में रख लेना है नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, इतना आपको एकदम मतलब कि रखना ही रखना है माइंड में। और ये आपका चौराहा हो जाएगा, यहाँ से कहीं भी जाने को कहेगा तो आपको जाना है यहाँ से, है ना। चलिए प्रश्न है कि करण का मुंह जो है दक्षिण की ओर है, किधर है? दक्षिण की ओर है, साउथ में है, है ना। वह दो किलोमीटर सीधा चलता है, वहाँ से नब्बे किलोमीटर अपनी दाईं ओर मुड़ जाता है। अब दो किलोमीटर सीधा दक्षिण की ओर चलेगा, लिख देंगे दो किमी, है ना। अब यहाँ से दाएं मुड़ता है तो दोस्तों आप यदि दक्षिण जा रहे हैं तो दाहिना हाथ किधर होगा? पश्चिम की ओर होगा ना। दाहिना हाथ किधर होगा? पश्चिम की ओर होगा। तो पश्चिम की ओर नब्बे डिग्री मुड़ता है और मुड़ने के बाद दो किलोमीटर चलता है। यहाँ चला देखिए दो किलोमीटर इधर भी, दो किलोमीटर इधर भी, अभी वह वेस्ट की ओर जा रहा है ना। फिर वह पैंतालीस डिग्री अपनी बाईं ओर घूम जाता है। अब देखिए यहाँ भी दायां बायां है, ध्यान रहे यदि कोई पश्चिम की ओर जा रहा है, पश्चिम की ओर जा रहा है तो दायां हो जाएगा नॉर्थ में और बायां हो जाएगा साउथ में। तो 45 डिग्री बाईं ओर, 45 डिग्री बाईं ओर का मतलब है इधर, इधर देखिए यहाँ पर भी एक चौराहा बनाना पड़ेगा आपको ऐसे, तो ये 45 डिग्री इधर का आ जाएगा, है ना, की ओर चलता है और एक किलोमीटर चलता है। यहाँ पर एक, यहाँ पर एक लिख देंगे, है ना, चलता है। अब अपने आरंभिक स्थान से कहाँ है, ये था आरंभिक स्थान चौराहा पर जहाँ से वह चला था, आरंभिक स्थान था। यहाँ से वह कहाँ है, तो इस दिशा में है दोस्तों, तो ये है वेस्ट और साउथ। ये क्या है, वेस्ट और, और साउथ, मतलब कि पश्चिम और दक्षिण। तो पश्चिम दक्षिण कहाँ है देख लीजिए, दक्षिण पश्चिम डी में है, ऑप्शन डी में इसका आंसर है, है ना। तो क्या हो जाएगा, दक्षिण पश्चिम। तो दोस्तों आप अच्छी तरह से इसको समझे होंगे, इस डायग्राम को अच्छी तरह से समझे होंगे। यहाँ पे जो है 45 डिग्री से मुड़ा है, तो ये थोड़ा सा सोचने वाली बात है, है ना, और कहीं कुछ नहीं था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न जो है आपकी स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, देखिए, है ना। सुधा आठ किलोमीटर दक्षिण की ओर चलता है। चलिए यहाँ से हमको तो ये मानना ही है ना, चौराहा है ना, एन एस ई डब्ल्यू, है ना। ये ए, एक चीज़ माइंड में रखिएगा कि नॉर्थ के दाईं ओर क्या होता है, नॉर्थ के दाईं ओर ईस्ट होता है, पूर्व होता है बस, और नॉर्थ के विपरीत साउथ होता है, ठीक है। तो सुधा आठ किलोमीटर दक्षिण की ओर चलता है, तो चलिए चौराहा से आठ किलोमीटर दक्षिण की ओर आइए, ये लिख दीजिए आठ किमी, है ना। तो उसके बाद क्या होता है, फिर वह दाएं ओर घूमती है और चार किलोमीटर चलती है। अब कोई दक्षिण की ओर जा रहा है तो दाहिना हाथ किधर हो जाएगा, वेस्ट की ओर, बायां हाथ ईस्ट की ओर। तो दाहिने ओर घूमकर चार किलोमीटर, तो ये दूरी के हिसाब से इसका आधा लिखना है, आधा लिखना है, यहाँ पर लिखना है चार किलोमीटर, है ना, चार किलोमीटर यहाँ पर लिख दिए। उसके बाद है वह फिर अपनी दाईं ओर घूमती है और आठ किलोमीटर चलती है। तो अब देखिए जब वेस्ट में कोई जा रहा है तो दाहिना नॉर्थ की ओर होगा, आठ किलोमीटर जा रही तो ये इसके बराबर होगा ना, ये भी आठ और ये भी आठ, दोनों बराबर। अब इसी लाइन पे ये आ गई है। वह आरंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है, ये दूरी कह रहा है दोस्तों, यही ज्ञात करना, ये वाट है ना, तो ये इसका बराबर हो जाएगा। तो ये चार किलोमीटर था तो ये भी कितना हो जाएगा दोस्तों, ये भी चार किलोमीटर, आंसर हो जाएगा चार किलोमीटर, है ना। दोस्तों अच्छी तरह से आप समझ गए होंगे। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, देखिए, है ना, काफ़ी बड़ा प्रश्न आपको नज़र आ रहा होगा, लेकिन ये उतना बड़ा है नहीं। देखिए इसको बनाइए। चलिए, विवेक और अशोक एक निश्चित स्थान से चलना प्रारंभ करता है। मान लेते हैं कि ये एक निश्चित स्थान है ना, ठीक है। अब यहाँ से विवेक और कौन है, अशोक, चलना प्रारंभ करता है। विवेक उत्तर की ओर तीन किलोमीटर, नॉर्थ किधर है पता है ना, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ठीक है। तो उत्तर की ओर तीन किलोमीटर, उत्तर की ओर चलिए तीन किलोमीटर लिखिए यहाँ पर, है ना, चला। उसके बाद दाईं ओर घूमकर चार किलोमीटर चला। अब दाईं ओर देखिए, कोई उत्तर जा रहा है तो दायां तो ईस्ट की ओर होगा ना, तो चार किलोमीटर चला, तो इसको लिखेंगे चार किलोमीटर। यहाँ पर आ गया कौन, विवेक आया, भी लिख देते हैं इसको, ठीक है, विवेक आया। अब कहता है कि अशोक पश्चिम की ओर चलता है, यहीं से चला था ना, तो अशोक पश्चिम की ओर चलता है, कितना, पाँच किलोमीटर, पश्चिम की ओर पाँच किलोमीटर, तो पाँच किलोमीटर चलता है। वह दाईं ओर मुड़कर तीन किलोमीटर। अब बताइए अशोक चल रहा है वेस्ट में, तो दाहिना हाथ किधर होगा, नॉर्थ में, तो तीन किलोमीटर चलता है, यानी इसके बराबर, इसके बराबर ये भी तीन किलोमीटर है, ठीक है, यहाँ पर आ गया, इसके बराबर आ गया। तो अब कह रहा है कि अब वे एक दूसरे से कितनी दूरी पर है, तो ये दूरी कितना हो जाएगा, इसके बराबर, ये पाँच है तो ये भी पाँच किलोमीटर, और ये ये कितना था, ये ये कितना था, चार किलोमीटर, तो पाँच और चार दोनों जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, नौ किलोमीटर। ये आंसर हो गया, नौ किलोमीटर इसका आंसर। तो दोस्तों अच्छी तरह से आप समझ गए होंगे, आशा करते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न भी आपको बहुत बड़ा देखने में लग रहा होगा, है ना, ये ज़्यादा बड़ा देखने में ही लगता है। बस देखिए इसमें बस एक नियम आप अप्लाई कीजिए, है ना। क्या अप्लाई करना है आपको कि जो ये कहता है वही आपको करना है, जो यह कहता है यही आपको करना है, कोई एक्स्ट्रा माइंड में दिमाग नहीं लगाना है, बस ये जो कहेगा। चलिए क्या कह रहा है, लीला एक स्थान से चलती है और एक किलोमीटर पूरब की ओर जाती है। अब हमको तो बस इसको तो याद ही रखना है, है ना, एन एस ई और डब्लू, और चलेगा कहाँ से, चौराहा से। कहाँ से चलेगा, चौराहा से। तो यहाँ से पूर्व की ओर एक किलोमीटर, तो यहाँ पर एक किलोमीटर लिख देंगे, एक किलोमीटर पूरब की ओर। फिर वह बाईं ओर घूमती है और दो किलोमीटर। अब बताइए कोई पूरब की ओर जा रहा है तो दाहिना हाथ हो जाएगा वेस्ट साउथ की ओर और बायां हाथ नॉर्थ की ओर, ठीक है। तो वह बाएं घूमकर दो किलोमीटर चलती है, तो चलिए दो किलोमीटर इसको नॉर्थ की ओर दो किलोमीटर, बाएं बाएं इधर होगा, हम्म।
फिर वह दाएं घूमकर दो किलोमीटर, अब यहाँ से दाएं, तो अब देखिए यहाँ पे दो हाथ है ना, उत्तर जा रहा है तो दायां ईस्ट में और बायां वेस्ट में, तो दो किलोमीटर ईस्ट में फिर से दो किलोमीटर, ठीक है, चलती है चलती है। और वह फिर चलकर अपनी दाईं ओर दो किलोमीटर चलती है। अब फिर से दाईं ओर मुड़ेगी तो इसी लाइन पे आ जाएगी, यहाँ पर दाईं ओर फिर से तो दो किलोमीटर इसी लाइन पे आ गई है ना, पर चलती है, स्थान तक जाती है, जहाँ से वह फिर एक किलोमीटर बाईं ओर चलती है। अब इधर की ओर आ रहा है तो इसकी बायां हाथ ईस्ट की ओर, तो एक किलोमीटर और यह जो है बाईं ओर जाती है, दा, दाहिनी ओर तो वेस्ट में आ जाएगी ना, तो एक किलोमीटर बाईं ओर मुड़ गई, एक किलोमीटर यहाँ पर लिखेंगे एक किलोमीटर। अब वह अपने आरंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है, तो दोस्तों एक किलोमीटर ये, दो किलोमीटर ये, एक किलोमीटर ये, तो एक प्लस दो प्लस एक, ये एक था लास्ट में, तो कितना हो, हो गया चार किलोमीटर। यहाँ पर आंसर आने वाला है, ऑप्शन बी में दिया गया है, है ना। तो बड़ा देखने में लगता है, ये बड़ा होता नहीं है, जो ये कह रहा है वो आपको करना है, ठीक है। चलिए दोस्तों, बगल में कोई झगड़ा कर रही है तो थोड़ा सा माइंड इधर उधर हो रहा है, खैर कोई बात नहीं, होता है हर किसी के अगल बगल में ये एक एगो न एगो रहता ही है झगड़ने वाला, खैर टेंशन नहीं लेना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं क्या है, स्क्रीन पर नज़र आ रहा है ना। एक व्यक्ति पश्चिम की ओर चला। चलिए आपको ये इसको मत भूलिएगा, इसको मत भूलिएगा, है ना। छोटा प्रश्न है, जगह बच रहा है, इधर कर लेते हैं। इसको मत भूलिएगा, एन एस ई डब्ल्यू, इसको मत भूलिएगा। चलिए पश्चिम की ओर चलता है, पश्चिम चला तो क्या हो गया, पश्चिम चला तो वह दाएं मुड़ा फिर दाएं मुड़ा, यहाँ से चला फिर दाएं मुड़ा, तो दाएं मुड़ा फिर दाएं मुड़ा, वाह। और अंत में बाईं ओर मुड़ा, अंत में बाईं ओर मुड़ा, अंत में बाईं ओर। अब वह किस दिशा की ओर चल रहा है, तो उत्तर चल रहा है, बस आराम से आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर। ये दूरी नहीं भी लिख सकते हैं, ये दूरी हम नहीं भी लिख सकते हैं। यहाँ से पश्चिम चल चला, मुंह किधर है पश्चिम, मुंह किधर है पश्चिम, फिर दाएं मुड़ा, फिर दाएं मुड़ा, फिर बाएं मुड़ा। बात तो बराबर है, उत्तर की ओर जा रहे हैं, आंसर उत्तर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही प्रश्न था, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, और तब तक के लिए आप पहले वाले वीडियो देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है, और GK ट्रिक का भी वीडियो, बहुत सारे प्यारे प्यारे वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।